नमस्कार आप देख रहे हैं सेहत मंद नुसके मैं हूँ आपके साथ सुमन आनने की दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपको चाय कैसी पसंद है तो आप कहेंगे अधरक वाली लेकिंगे दोस्तों यह अधरक सिव आपके चाय का ही स्वाद नहीं बढ़ाती बलकि आप जानेंगे आज की इस वीडियो में इसलिए इस वीडियो के साथ अंध तक जरूर बने रहे और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे अभी ही सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दिबाना बिलकुल ना भूले ताकि ऐसे ही सेहत मंद वीडियो की न आप पहुंचाते हैं कच्छी अद्रक में प्रचुर मात्रा में विटामिन ए विटामिन डी आयन जिंक कैलिशियम जैसे पोशक तत्व होते हैं जो आपको कई रोगों से बचाते हैं सर्दी जुकाम जैसे वारल इंफ्रेक्शन के खत्रे से बचा जा सकता है अगर आप कच्छा अद्रक के दर्द में काफी फायदीमन माना जाता है अगर किसी को माइगरेन के शिकायत हो तो उन्हें रोजाना कच्चे अडरी अडरी का सेवन करना चाहिए कॉलिस्ट्रॉल लेवल होता है कम कच्चा अधरक दिल के लिए काफी लाबदायक माना जाता है अधरक के सेवन से कॉलिस्ट्रॉल लेवल को कम किया जा सकता है अगर किसी को कॉलिस्ट्रॉल की शिकायत हो तो उससे रोजाना कच्चे अधरक का सेवन करना चाहिए ब्लेड प्रेशर होता है कंच्रोल, कच्चा अदरक ब्लेड प्रेशर को कंच्रोल करने में मदद करता है, इसलिए अगर किसी को हाई ब्लेड प्रेशर की शिकायत हो तो उन्हें रोजाना सेवन करना चाहिए लेकि लसन, अदरक, लीमू, इन सब का एक एक लीटर जूस निकालना है, इनका किसी भी सूरत में जूस निकालना है एक एक लीटर, और एक सिर्का आता है, जैतुन का सिर्का, अलिव का विनेगर, जैतुन का सिर्का हम लोग कहते हैं आसान जबान में, जैसे गरने का आता है, अंगूर का आता है और सेब का भी आता है ये जैतून का सिरका है ये भी एक लीटर लीजे सब को मिक्स कर दीजे दो तीन चम्मच सुबा नाच्टे के बाद दो तीन चम्मच रात को खाने के बाद पी लिया करिए ये एक तो आपक कॉलिस्टॉल की ख़बर लेगा उसको बिल पेशर ठीक हो जाएगा अधरक स्वास्त के लिए लापकारी है इसमें कोई दो राय नहीं लेकिन वो कहते हैं ना अती किसी की भली नहीं इसलिए जरुवत से जादा अधरक का सेवन करना आपके स्वास्त को नुकसान भी पहुंचा सकता है आपकी सेहत पर कुछ साइड इफे के लिए दोता है जुससे आपको सीनी में जलन हो सकति दिलिकी समस्त्या से जूज रहे मरीजों के लिए अधरक का जादा सेवन उस्ताबनिदी जाती घर्भवस्ता के दुरान अधरक का सेवन करना जहां घर्भवती महिलाओं को जी मिचलाने और उल्टी से निजात दिलात है वहीं एक शोद के मुताबिक अध्रक अधिक सेवन करना गर्भपात के खत्रे को भी बढ़ा सकता है इस स्थिती में अपने डॉक्टर से सरहाज जरूर ले अध्रक के तासीर गरम होती है इसलिए अगर आप किसी तरह के ब्लीडिंग डिसॉर्डर से पीडित है तो फिर अपने आहार में से शामिल करने से परहेश करें अध्रक में एंटी प्लेटलेट तत्व होते हैं जो खून को पतला करने का कारक होते हैं इसी वज़ा से अगर आपका खून पतला है तो इसका सेवन करने से आपको ब्लीडिंग के समस्या हो सकती है अध्रक को लॉंग और लहसून जैसी गरम तासीर वाली चीजों के साथ मि बनाए जादा अध्रक खाना आपको डाइडिया जैसी बिमारी भी दे सकता है ऐसा इसलिए क्यूंकि अध्रक की गरम तासीर आपको बहन कर दस और उल्टी का शुकार बना देती है दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने बात की अध्रक की अध्रक की फाइदे क्या है अध अध्रक की अध्रक का अध्रक करें तो ये आपकी सीहत को लग पःणचाएगा लेकिन अगर आपमें गलत में मात्रा के य लिए, तो Prof. गाना वद घरक की आदा बीव देसी की अध्रक की विद्वी का शूंके ये वीडियो में हमें कमेंट का जरूर बताए है अगर आप हम से कुछ और भी जाना चाहते हैं तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आज के इस वीडियो में इतना ही खुश रहें तंदरुस्त रहें नमस्कार